कश्मीर जैसे हालत थे तो इसलिए भाजपा के हाथों में पत्थर और बोतल था। वो तो भले महफिल में बोला है, आप लोगों ने रिकॉर्ड किया है कि हम इस काम को करेंगे। वो थोड़ी बोला है कि कानूनी पहल कुछ होगा, तो बोला हम अंदर घुसा देंगे। मतलब जजमेंट कल उन्होंने लिख के गया और कल उस पर साइन किया जनसभा में। उनका नेता बोलता है कि लोकपाल मेरे हाथ में, मैं पूरे खानदान को जेल भेजवा दूंगा। काला दिवस क्यों मना रही है जब चरित्र काला है, कार्यक्रम काले हैं, आपका नीयत काला है, तो उसके लिए दिन काला करने का क्या जरूरत है? आपका तो दिन भी काला है, आपका रात भी काला है।
24 की वो तैयारी मान रहे हैं। आपके अनुसार से वो भीड़ कितना jmm के लिए डर पैदा कर?
अरे शालीमार हाट में उससे ज़्यादा आदमी था, और ये संडे को हमने कहा था, आज उसका दुगना आदमी सतरंजी बाजार में है। ये बाजार हाट और डिपार्टमेंटल स्टोर की पार्टी रह गई है, उससे ज़्यादा अब इनका कोई वजूद नहीं है।
bjp ने सचिवालय का घेराव क्या किया, निशिकांत दुबे ने कह दिया कश्मीर जैसे हालात हैं। आज jmm पूछ रही है वो पत्थरबाज कौन थे, वो बोतलबाज कौन थे, bjp को स्पष्ट करना चाहिए। साथ ही कह रही है वो राजनीतिक कार्यक्रम नहीं था, वो उन्मादी कार्यक्रम था। इसके पीछे क्या तर्क है, वही हम आए हैं सुप्रियो दा से जान लेने। दादा ये क्या तर्क है? वो तो बोल रहे राजनीतिक कार्यक्रम था, पोस्टरबाजी सब जगह लगा के हम लोग कार्यकर्ता को जुटाए थे, पूरे झारखंड के इक्यासी बेरासी हजार गांव से लोग आए थे।
देखिए, जो सौ दो सौ जो गाड़ियाँ पहुँची थी, आप उसका यदि नारा सुन लेते कि उसमें कहीं राजनीतिक नारा तो लग नहीं रहा था, वो तो सांप्रदायिक और उन्मादी नारा था। और कश्मीर जैसे हालत थे तो इसलिए भाजपा के हाथों में पत्थर और बोतल था। तो वही लोग तो डिफाइन कर रहे हैं कि कल का कार्यक्रम क्या था। उनका नेता बोलता है कि लोकपाल मेरे हाथ में, मैं पूरे खानदान को जेल भेजवा दूंगा। उनका नेता कहता है कि चुनाव आयोग मेरे पॉकेट में, मैं विधानसभा के साथ में, लोकसभा के साथ में विधानसभा का चुनाव करवा दूंगा। तो ऐसी भाषा कोई राजनीतिक कार्यक्रम में बोली जाती है क्या?
तो आपको क्यों लगता है, मतलब निशिकांत दुबे कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए इस तरीके की बात करते हैं? सामान्य तौर पे पहले भी आप लोगों ने ऐतराज जताया, या उनकी बात को सीरियस रूप में लेना ही नहीं चाहिए? अब
भाजपा के नेता तो उन्हीं की बात को सीरियस रूप में लेते हैं, क्योंकि बाबूलाल जी उस पर हाथ ताली बजा रहे थे, दीपक प्रकाश जी अपनी सहमति व्यक्त कर रहे थे।
अब निशिकांत दुबे असंवैधानिक बात करें और बाबूलाल मरांडी जी और दीपक प्रकाश जी उस पर क्लैपिंग करें तो इसका मतलब भाजपा का ही वही एजेंडा है, भाजपा का ही वही काम है।
तो आप लोग को डर लग रहा है चूँकि मामला लोक अदालत में है, लोकायुक्त के पास है, लोकपाल के पास है, तो वहाँ ऐसा हो सकता है, भाजपा खेल कर सकती है।
बोल रहा है कि हम खेल करेंगे, कर सकती कौन सी का? वो तो भले महफिल में बोला है, आप लोगों ने रिकॉर्ड किया है कि हम इस काम को करेंगे। वो थोड़ी बोला है कि कानूनी पहल कुछ होगा, तो बोला हम अंदर घुसा देंगे। मतलब जजमेंट कल उन्होंने लिख के गया और कल उस पर साइन किया जनसभा में।
आज काला दिवस bjp मना रही है, करिए लोकतंत्र पे हमला है, कार्यकर्ताओं पे हमला नहीं। सरकार जागना और भ्रष्टाचार को छोड़ के बाकी सब काम कर रही है पिटने और पिटवाने के।
काला दिवस क्यों मना रही है जब चरित्र काला है, कार्यक्रम काले हैं, आपका नीयत काला है, तो उसके लिए दिन काला करने का क्या जरूरत है? आपका तो दिन भी काला है, आपका रात भी काला है। तो जिनका सभी कुछ फर्जीवाड़ा है उनके लिए कोई विशेष दिन कैसे हो सकता है? उनका तो संपूर्ण कालखंड ही काला है ही काला।
bjp का कल भीड़ जो आप देखें, 24 की वो तैयारी मान रहे हैं, आपके अनुसार से वो भीड़ कितना jmm के लिए डर पैदा करने?
डर? अरे शालीमार हाट में उससे ज़्यादा आदमी था, और ये संडे को हमने कहा था, आज उसका दुगना आदमी सतरंजी बाजार में है। ये बाजार हाट और डिपार्टमेंटल स्टोर की पार्टी रह गई है, उससे ज़्यादा अब इनका कोई वजूद नहीं है।
केस करने में पुलिस कंजूसी कर रही है। आपके बयान को अगर देखें और पुलिस का एफआईआर तो अंतर स्पष्ट समझ में आता है।
नहीं, पुलिस का काम पुलिसिया विवेचना है, मेरा काम राजनीतिक विश्लेषण है, दोनों दोनों का काम कर रही है।
शुक्रिया। सच्चाई क्या है? क्या वाकई में कश्मीर जैसे हालात हैं? क्या अगर कोई नेता इस तरीके के बयान देता है तो वाकई में सिर्फ कार्यकर्ताओं में उत्साह भरने के लिए या एक सोची साजी साजिश का वो एक हिस्सा है जिसको वो पहले बयां करते हैं? इस बात का विवेचना आप कीजिएगा, पुलिस नहीं करेगी और ना ही राजनीतिक दल। फिर तय कीजिएगा किस पार्टी ने कौन सी बात कही और कितने आपके फ़ायदे की है और कितना व्यक्तिगत फ़ायदा का। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.